उत्तर प्रदेश के कासगंज कोतवाली में युवक की संदिग्ध मौत हो गई है। पुलिस ने कहा कि जैकेट की डोरी को नल में फंसाकर युवक ने खुदकुशी की है और लापरवाही बरतने के आरोप में इंस्पेक्टर समेत पाँच पुलिस वाले सस्पेंड कर दिए गए हैं। इस मामले में पुलिस को कातिल बताने वाले युवक के पिता चंद मियां ने 24 घंटे के अंदर जुबान बदल गई है और अब वो खुद को पुलिस की कार्रवाई से संतुष्ट बता रहे हैं। कासगंज पुलिस द्वारा एक युवक को पूछताछ के लिए बुलाए जाने और पुलिस थाने में उसका शव मिलने पर मृतक के पिता चांद मियां ने कहा कि मुझे डॉक्टर ने बताया है कि आपके बच्चे ने फांसी लगाई है। मेरे सामने पुलिसकर्मी उसे इलाज के लिए लाए, आखिर में वो नहीं बचा। मैं कार्रवाई से संतुष्ट हूँ। इससे पहले चांद मियां ने कहा कि मैंने अपने बेटे को कल शाम आठ बजे खुद पुलिस को सुदुर्ब किया था और अभी-अभी मुझे पुलिस द्वारा ये बताया गया है कि अल्ताफ ने थाने की हवालात में फांसी लगा ली है। उन्होंने कहा कि मेरे बच्चे को पुलिस ने फांसी लगाई है। बता दें कि उत्तर प्रदेश के कासगंज जनपद में एक नाबालिग लड़की को भगाने के आरोप में पूछताछ के लिए 22 साल के अल्ताफ की कासगंज कोतवाली की हवालात में मौत हो गई और पुलिस के अनुसार अल्ताफ ने टॉयलेट जाने के बाद हवालात की टॉयलेट में ही जैकेट के हुड के नाड़े से ही फांसी लगा ली। इस मामले को गंभीरता से लेते हुए एसपी कासगंज ने कोतवाली इंस्पेक्टर कासगंज सहित दो सब इंस्पेक्टर और एक हेड को, एक सिपाही को तत्काल प्रभाव से ही निलंबित कर दिया है। दक्षिण राज्य तमिलनाडु में भारी बारिश से जनजीवन अस्त व्यस्त है। राज्य में भारी बारिश से होने वाली घटनाओं में अब तक 12 लोगों की मौत हो चुकी है। राज्य की स्थिति सुधरने के बजाय और बिगड़ती जा रही है। मौसम विभाग ने जानकारी दी है कि चक्रवाती तूफान आज तमिलनाडु के तट पर पहुंच सकता है। तूफान के मद्देनजर राज्य के 9 जिलों में रेड अलर्ट जारी किया गया है। वहीं राजधानी चेन्नई और आसपास के इलाकों में धीमा पड़ने के बाद बारिश का दौर फिर से शुरू हो गया है। मौसम विभाग ने बताया कि चक्रवाती तूफान के आज शाम तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश के तट से गुजरने की संभावना है और इस वजह से अगले 3-4 दिनों तक ही तमिलनाडु के विस्तृत क्षेत्र में बारिश होने की उम्मीद की जा रही है। इतना ही नहीं, मौसम विभाग के अनुसार कुछ खास इलाकों में मूसलाधार बारिश हो सकती है, जबकि अधिकतम स्थानों पर गरज के साथ मध्य दर्जे की बारिश की भी संभावना जताई गई है। आपको बता दें कि कई जगह पर, कई जिलों में भी कुछ इलाकों में मूसलाधार बारिश हो सकती है। वहीं तमिलनाडु के नीलगिरी और भी कई जगह पर, नमकल जगह पर और चेन्नई और केंद्र शासित प्रदेश पुडुचेरी के कुछ इलाकों में भारी बारिश हो सकती है। मौसम विभाग के मुताबिक 12 से 14 नवंबर के बीच तमिलनाडु के कई इलाकों में भारी बारिश की संभावना है, जबकि तमिलनाडु के कुछ इलाके पुडुचेरी और कराईकल और गरज के साथ बिजली चमकने की ही संभावना है।
बॉलीवुड अभिनेता शाहरुख खान के बेटे आर्यन खान से जुड़े क्रूज ड्रग्स केस में मुख्य गवाह प्रभाकर सेल आज एनसीबी दफ्तर जाकर बयान दर्ज कराएँगे और इससे पहले एनसीबी की एसआईटी टीम ने वसूली की कोशिश के सिलसिले में ही प्रभाकर सेल से बारह, माफ कीजिए, ग्यारह घंटे से ज्यादा वक्त का पूछताछ किया था। और वहीं इस मामले में एनसीबी विजिलेंस चीफ ने ही दावा किया है कि एक टीम जल्द शाहरुख खान के मैनेजर पूजा ददलानी से भी पूछताछ करेगी। एनसीबी के एक अधिकारी ने यह भी बताया है कि सेल अपने वकील तुषार खंडारे के साथ भी उन पर बांद्रा में केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल में मेस पहुंचे हुए थे और एनसीबी के उप महानिदेशक ज्ञानेश्वर सिंह के नेतृत्व में ही एनसीबी की और एसआईटी टीम सोमवार सुबह दिल्ली से यहां पहुंची हुई थी। आपको बता दें कि ज्ञानेश्वर सिंह एनसीबी के मुख्य सतर्कता अधिकारी भी हैं। एनसीबी के गवाह केपी गोस्वामी का बॉडीगार्ड होने का दावा करने वाले सेल के पिछले महीने एक हल्फनामे में आरोप लगाया था कि उन्होंने गोस्वामी को एनसीबी की और आर्यन खान को गिरफ्तार करने के बाद 25 करोड़ रुपए में समझौता करने पर चर्चा करने को सुना था। और सेल में आरोप लगाया गया था कि गोस्वामी के कहा है कि समझौते की धनराशि में से 8 करोड़ रुपए एनसीबी ने मुंबई मंडन के निर्देशक समीर वानखेड़े को दिए जाने और वानखेड़े ने इन आरोपों से साफ इनकार कर दिया है। पिछले महीने ज्ञानेश्वर सिंह के नेतृत्व में ही एसआईटी वसूली के आरोपों में जांच के लिए मुंबई आई थी, लेकिन वो सेल के बयान दर्ज नहीं कर पाई थी और उस समय उसने वानखेड़े समेत 8 लोगों पर बयान दर्ज किए थे। आपको बता दें कि आज एनसीबी को लेकर इसमें पूजा ददलानी से भी हो सकती है पूछताछ, ऐसा कहा जा रहा है और ऐसी जानकारी भी सामने आई थी। इतना ही नहीं, आपको ये भी बता दें कि आज एनसीबी दफ्तरों में बयान दर्ज कराने के लिए गवाह जो है प्रभाकर सेल हैं और उन्होंने गवाह देने के लिए कहा है और पूजा ददलानी से भी उनकी पूछताछ हो सकती है। और उस समय उसने वानखेड़े समेत 8 लोगों के बयान दर्ज किए थे।